हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP News. मैं हूं आपके साथ शोभना यादव। आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रात आठ बजे देश को संबोधित करने वाले हैं और इसी मसले को लेकर jharkhand के मुख्यमंत्री hemant Soren हमारे साथ जुड़ गए हैं। क्या उम्मीदें हैं मुख्यमंत्री hemant Soren की प्रधानमंत्री से? कल उन्होंने क्या पक्ष रखा था, इसी को लेकर मैं उनसे सवाल पूछूंगी। Hemant Soren जी, शोभना यादव बोल रही हूं, बहुत बहुत स्वागत आपका ABP News पर। आपसे मैं ये जानना चाहूंगी कि प्रधानमंत्री के साथ कल आपकी बैठक हुई थी, क्या उम्मीदें आप लगाकर बैठे हुए हैं?
धन्यवाद शोभना जी।
आज संबोधित करने जा रहे हैं प्रधानमंत्री।
देखिए, देश के कैप्टन हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री। आज के इस युद्ध के, कोरोना युद्ध में इस संक्रमण का कैप्टन की भूमिका में हैं और उनका निर्णय अंतिम निर्णय होगा।
हम्म। हम्म।
और हम jharkhand से यही उम्मीद करेंगे, jharkhand की तरफ से, क्योंकि ये राज्य देश का सबसे पिछड़ा राज्य है और मजदूरों का ही ये राज्य है और बड़े पैमाने पर हम jharkhand, बिहार, बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के लोग देश की अर्थव्यवस्था के पहिए को चलाने में हमारे मजदूरों की एक बड़ी भूमिका रही है।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं उम्मीद करूंगा कि मजदूरों के विषय पर देश के प्रधानमंत्री जी जरूर, काफ़ी संवेदनशील हमारे प्रधानमंत्री हैं, वो जरूर कुछ न कुछ इस विषय पर रखेंगे बातों को, क्योंकि जिस तरीके से देश की अर्थव्यवस्था की पहिया रुकी पड़ी है, इसमें कहीं ना कहीं हमारे इस क्षेत्रों के मजदूरों की एक भूमिका रही है जो इसको चलाते रहे हैं, चाहे संगठित मजदूर होकर चाहे असंगठित मजदूर होकर।
हम्म। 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 हम्म।
और आज जो ये एक नदी सी बन गई थी मजदूरों की, एक प्रवाह जो चल रहा था बरसों से, अलग-अलग राज्यों में जा कर के अपना लोगों ने योगदान दिया है, अपना भूमिका निभाई है, अब वो नदी मुड़ चुकी है, अपनी घरों की ओर चल चुकी है।
हम्म। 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 तो आपकी उम्मीद यही है hemant Soren जी कि आज उन मजदूरों की समस्या को लेकर प्रधानमंत्री कुछ जरूर बोलें।
कोई पट, रेल के पटरियों में अपनी जाने दे रहा है, कोई महिला।
मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि कल जब बैठक हुई थी तो क्या आपने लॉकडाउन बढ़ाने के लिए अपील की है प्रधानमंत्री से? क्या पक्ष है आपका सरकार में रहते हुए बतौर मुख्यमंत्री jharkhand को लेकर?
देखिए, हमने, हमने आज तक जो भी गृह मंत्रालय से जो हमें राज्यों को आदेश प्राप्त हुआ है उसको हम लोगों ने अक्षरशः पालन भी किया है।
हम्म।
और हमने तो पहले भी कहा कि कैप्टन का आदेश
हम्म।
अंतिम आदेश होता है और उसको पालन भी होना चाहिए, ये मेरा मानना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और लॉकडाउन खोलने को लेकर के भी समय समय पर कई बार गृह मंत्री जी के तरफ से और गृह मंत्रालय की तरफ से राज्य सरकारों को निर्देश जारी होते रहे हैं, लेकिन राज्य की हालात को ध्यान में रखकर कई राज्यों ने अपने अपने तरीके से उन आदेशों को पालन किया, आदेशों का निर्वहन किया, कई लोगों ने उसको संशोधित किया, कई लोगों ने नहीं माना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अभी हम लोगों ने, हम लोगों की भी वही स्थिति है। ये सारी चीज़ें राज्य के आंतरिक हालात देख करके निर्णय लिए जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और अभी हम चूँकि लॉकडाउन हमारी खुली नहीं है, हालांकि हमारे इस राज्य में अधिकतर भारत सरकार की उपक्रम उपक्रमें काम करती हैं, जो लॉकडाउन पहली लॉकडाउन घोषणा होने के बाद से भी वो सुचारू रूप से कार्यरत हैं, चल रही हैं, माइनिंग एक्टिविटीज चल रहे हैं, स्टील इंडस्ट्रीज चल रही हैं, डीवीसी।
हम्म। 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 नहीं, आप आगे बढ़ाना चाहते हैं इस लॉकडाउन को? आपके प्रदेश की स्थिति क्या कह रही है आज के मौजूदा हालात में? क्या आप चाहते हैं कि लॉकडाउन फोर हो?
शोभना जी, मैं तो पहले यही बात मैं, मैं, मैं तो बता रहा हूं कि लॉकडाउन हमारे राज्य की, की लॉकडाउन की स्थिति ऐसी है कि लोग अपने घरों पर तो ग्रामीण क्षेत्रों में जिनको रोजगार नहीं है, जिनको अपना व्यक्तिगत रोजगार रहा है, व्यक्तिगत लोग काम कर रहे हैं, चाहे दुकानदार हो चाहे मजदूर हो, इनका तो सारा कुछ लॉकडाउन इनके लिए तो हो गया, लेकिन जो उद्योग यहाँ चल रहे थे उनके लिए ये लॉकडाउन लागू नहीं हुआ।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
उद्योगें चलती रहीं, चाहे वो कोल इंडिया का उत्पाद हो, चाहे डीवीसी का उत्पाद हो, इसे सब वहाँ तो लॉकडाउन नहीं हो पाया। और अब ऐसी स्थिति पर तो हम जो लोग सरकारी मुलाजिम नहीं हैं उन्हीं के ऊपर हम राज्य पर बता सकते हैं कि उन पर उनके लिए लॉकडाउन आगे होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए।
हम्म। जी।
लेकिन ये मेरा मानना है कि अभी जिस संक्रमण के साथ मैं पहले भी कह रहा था कि मेरी संक्रमण उस समय नहीं बढ़ेगी, उस समय नहीं बढ़ी थी जब हम लॉकडाउन की घोषणा देश में हुई की गई थी।
हम्म।
हमारी समस्या तब आएगी जब प्रवासी मजदूर हमारे राज्यों में आना शुरू करेंगे, और अब प्रवासी मजदूर हमारे राज्य में आना प्रारंभ कर चुके हैं और हमारी समस्याएं थोड़ी थोड़ी बढ़ने भी लगी हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और इसको देख करके, और ये चूंकि लगभग नब्बे प्रतिशत हमारा क्षेत्र ग्रामीण है और ग्रामीण क्षेत्रों में चीज़ें अगर जो संक्रमित होती है तो चीज़ें थोड़ी सी
मैं हाँ। मैं आपसे जानना चाहूंगी।
चिंताजनक होने लगती है।
बिल्कुल, मैं हेमंत जी आपसे जानना चाहूंगी कि लगभग कितना आंकड़ा आपके पास मौजूद है जो प्रवासी मजदूर आपके प्रदेश में लौट रहे हैं, अपने घर लौट रहे हैं, और क्या इंतजाम आप उनके लिए कर रहे हैं?
हाँ,
क्या आप उनके लिए क्वारंटीन सेंटर्स बना रहे हैं या आप उनको इजाजत दे देंगे स्क्रीनिंग के बाद उनके गांव जाने की?
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। अभी जैसे कि शुरू में जब लोग आने लगे, ऐसे तो जब भारत सरकार ने मजदूरों को लाने की जब अनुमति दी हमें, उस समय से लेके जो ट्रेनों का आवाजाही प्रारंभ हुआ, ट्रेनों से जब मजदूरों को लाने प्रारंभ की गई, उस समय से लेके अब तक लगभग हमारे सत्तर अस्सी हजार मजदूर लगभग आ, आ चुके हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसके अलावा जो कुछ अपनी गाड़ियों से, कुछ साइकिलों से, कुछ ऑटो रिक्शा से, कुछ ट्रैक्टर से, कुछ बसों से इधर उधर से आ गए, लगभग ये सभी लोग जो शुरू के दौर में इन लोगों ने काम किया था, ये लोग अपने अपने गांव में जा चुके हैं और अभी तक गांव के ऐसी स्थिति कोरोना से जो संक्रमित स्थिति लोगों की नहीं देखी देखी गई है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो अब जब ट्रेन की आवागमन प्रारंभ हुई है, ट्रेन से जब मजदूरें आने लगी हैं, उस समय से मजदूरों में कोरोना प्रभावित चीज़ें देखने को मिल रही है और जिनको हम अपने सरकार के द्वारा बनाई गई सरकारी क्वारंटाइन क्षेत्र में ही के में ही हम लोग रखते हैं, उनको ग्रामीण क्षेत्रों में नहीं अभी भेजा जा भेजा जा सक रहा है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में भी थोड़ी सी चीज़ें अभी काफ़ी ये है कि वहाँ भी लोग बाहर से लोगों को आने पर थोड़ा सा लोग काफ़ी जागरूक हैं और थोड़ा पाबंदी भी है और सभी चीज़ों को तालमेल बनाते हुए हम लोग चीज़ों को धीरे धीरे जो ठीक होते हैं उनको गांव ले भेजने का काम करते हैं।
हम्म। ठीक है, ठीक है जी, ठीक है। हाँ हेमंत जी,
और वैसे भी 50% का हमारा रिकवरी रेट है जो देश के पैमाने से अच्छा है।
जी जी हेमंत जी, मेरा सवाल आपसे ये भी है कि जो कांग्रेस शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री हैं उनका सीधा सीधा आरोप केंद्र सरकार के ऊपर कि उस तरह की मदद उन्हें नहीं मिल रही है जैसी कि मदद की उम्मीद वो केंद्र सरकार से कर रहे हैं। आप क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, मेरा तो कुछ नहीं है, मेरा तो एक रुपया भी हमें चाहिए तो हमको केंद्र की ओर सर उठाना पड़ता है।
हम्म, आपको मिल रहा है वो एक रुपया?
हमारी तो पूरी की पूरी डिपेंडेंसी केंद्र पर है।
हम्म।
आ, आ, देखिए, हमें जो पहली बार जो पैकेज घोषणा हुई थी लगभग ढाई सौ तीन सौ करोड़ रुपए की, उसके अलावा अभी हमें किसी तरीके की कोई मदद मिली नहीं है।
हम्म।
आज हम अपने संसाधनों से ही चीज़ों को आगे गाड़ी खींच रहे हैं। भारत में, पूरे देश में पाँच किलो अनाज मुफ्त देने की बात भारत सरकार ने की। दुर्भाग्य की बात है वो पाँच किलो अनाज उन्हीं को मिलता है जिनके पास पहले से कार्ड मौजूद है, जिनको पहले से अनाज दी जा रही है। और आज हम उन लोगों को भी अनाज दे रहे हैं जिनके पास कार्ड नहीं है, और जिनके पास, जिन लोगों ने अप्लाई किया है उनको भी हम दे रहे हैं, जिन्होंने अप्लाई नहीं किया आज उनको भी देने की हमारी संकल्प है।
हम्म। तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि केंद्र सरकार से आपको वो मदद नहीं मिल रही जिसकी आपको जरूरत है, क्या आप ये कह रहे हैं?
आप आज ये
मैं सही समझ रही हूं?
नहीं, नहीं, आप बिल्कुल इसको इस तरीके से भी ले सकते हैं और हम बिल्कुल केंद्र सरकार से उम्मीद आ चुके आज हमारे पास संसाधन जुटाने के लिए हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं है।
हम्म।
आज हमारे पास देश में जीएसटी लागू होने के बाद मानो राज्य सरकारों की रीढ़ की हड्डी निकल चुकी है।
हम्म। हम्म।
हमारी तो पूरी की पूरी डिपेंडेंसी आज केंद्र सरकार पर है।
हम्म।
थोड़ी बहुत जो रेवेन्यू जनरेट करने की स्थिति थी वो भी सारे बंद हुए पड़े हैं आज।
हम्म।
इसलिए केंद्र सरकार पर तो विशेष रूप से हम पिछड़े राज्यों के लिए यहाँ पर सबसे अधिक आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक बहुलता ये क्षेत्र है और इसमें इन वर्गों की हालात क्या हुई है, रही हैं देश में, ये किसी से छुपी नहीं है और इन्हीं की बहुलता इस राज्य में है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमें कितनी जरूरत होगी। मैं कोई पैकेज की बात माननीय प्रधानमंत्री जी के समक्ष नहीं रखता हूं, मैं राज्य की वास्तविक स्थिति प्रधानमंत्री जी के समक्ष रखता हूं और मैं समझता हूं कि देश के प्रधानमंत्री इतने संवेदनशील हैं कि ये बात जरूर ही समझते होंगे कि हमारे राज्य को किस तरीके की मदद की आवश्यकता है।
हम्म।
जो राज्य सबसे अधिक रेवेन्यू रेलवे को देता हो, जो जिस राज्य से लगभग 42% मिनरल्स देशों को देता हो, आज उस राज्य को कहीं ना कहीं के, के, केंद्र के लिए एक न्याय की उम्मीद है और हम, हमको लगता है कि इस संक्रमण में से बाहर आने के लिए केंद्र का सहयोग हमें आ, मिलेगा, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं।
हम्म। बिल्कुल जी।
प्रधानमंत्री जी आने वाला समय में बात कहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद Hemant Soren जी, ABP News के लिए समय निकालने के लिए।